हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे उर्दू के सिलेबस के बारे में। ग्रेड फर्स्ट का रहेगा उर्दू का सिलेबस। और सिलेबस जाने से पहले हम ये देखेंगे कि क्वेश्चंस का पैटर्न कैसा रहता है, कितने मार्क्स का रहता है और टाइमिंग क्या रहती है। इसके बाद हम सिलेबस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं, देखो इसमें जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है ना। और एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, ढाई घंटे का समय मिलता है और 150 पूर्णांक का रहता है। इसमें बहुविकल्प प्रश्नों की संख्या 150 रहती है, मतलब 150 क्वेश्चन 150 नंबर का और एक क्वेश्चन एक नंबर का रहता है। प्रश्न पत्र में दो भाग होते हैं, part A and part B. Part A जो कि सभी के लिए अनिवार्य होता है और पार्ट बी जो होता है वो एक सब्जेक्ट चूज करना पड़ता है। जैसे अभी हम इस सब इसमें उर्दू देखेंगे, ठीक है ना। पार्ट ए में कितने मार्क्स का रहता है, फिफ्टी मार्क्स का रहता है। तो पहले पार्ट ए का देख लेते हैं कैसा डिस्ट्रीब्यूशन रहता है। फिफ्ट पार्ट ए का, पार्ट ए में पांच खंड डिवाइड होते हैं, ठीक है ना। पार्ट ए में पांच खंड डिवाइड होंगे, मतलब पांच पार्ट में डिवाइड रहता है। पहला है सामान्य हिंदी जिसमें दस क्वेश्चन रहेंगे, दस नंबर का रहेगा। सामान्य अंग्रेजी जिसमें आठ क्वेश्चंस रहेंगे और आठ नंबर का रहेगा। इसी तरीके से सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक घटनाक्रम जिसमें दस क्वेश्चन दस नंबर का, ठीक है। इसी तरीके से तार्किक एवं, एवं आंकिक योग्यता सात क्वेश्चन सात नंबर का। पैडागोजी पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह नंबर का। टोटल, टोटल मिला कितने हो गए, फिफ्टी क्वेश्चन। मतलब पार्ट ए में फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे। तो आपको कैसे पढ़ना है, अकॉर्डिंग टू सिलेबस पढ़ना है, ठीक है ना। सामान्य हिंदी में लोग आप लोग अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हो, सामान्य अंग्रेजी में भी अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हो। सामान्य ज्ञान और समसामयिक घटनाक्रम में सिलेबस बहुत लेंदी है, तो इसमें एमपी का जीके पढ़ लेना और मतलब नॉर्मल जीके जो होता है जिसमें अपन सामान्य सामान्य ज्ञान पढ़ते हैं वो पढ़ लेना, और एमपी से रिलेटेड करंट अफेयर, क्योंकि स्मार्ट स्टडी करना है। इसमें जो एवरेज स्टूडेंट होते हैं उसमें ट्वेंटी से लेकर के थर्टी मार्क्स तक लेके आ जाते हैं, क्योंकि वो प्रॉपरली मतलब पहले से प्रिपरेशन किए रहते हैं। तो यदि आपको थर्टी प्लस मार्क्स लेके आना है तो आपको स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी, क्योंकि यदि कोई बच्चा पढ़ के भी नहीं जाता तो उसके ट्वेंटी फोर या थर्टी मार्क्स तक आ सकते, क्योंकि ये बहुत ही जनरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। तो अकॉर्डिंग टू सिलेबस पढ़ना है, सिलेबस के बाहर कहीं कुछ नहीं पढ़ना। सामान्य अंग्रेजी जो कि सिलेबस में जो रहेगा वही पढ़ना है, और सामान्य ज्ञान व समसामयिक घटनाक्रम, इसका भी सिलेबस दिया गया है, सिलेबस देख लेंगे। तार्किक एवं आंकिक योग्यता जिसमें मैथ्स आएगी, थोड़ी सी रीजनिंग आएगी, सात नंबर का ये रहेगा। पैडागॉजी में आपको शॉर्ट नोट्स तैयार करने होंगे सिलेबस के अकॉर्डिंग, हम देख लेंगे सिलेबस। अभी देखते हैं पार्ट बी जो कि हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे और हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। सिक्सटीन विषय हैं जिसमें से आज आज हम देखेंगे उर्दू भाषा, ठीक है ना? उर्दू लैंग्वेज, इसमें हंड्रेड क्वेश्चन और हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। चलो देख लेते हैं सब्जेक्ट का लेवल क्या रहेगा, जो आपका part A and part B रहेगा उसका स्तर किस तरीके का रहेगा। प्रश्न पत्र के भाग आ में सामान्य ज्ञान व समसामयिक घटनाक्रम, तार्किक एवं आंकिक योग्यता, पेडागॉजी की विषय वस्तु का स्तर स्नातक स्तर के छात्र के मानसिक स्तर के समक्ष होगा। हिंदी व अंग्रेजी की विषय वस्तु का स्तर हायर सेकेंडरी स्कूल परीक्षा के समकक्ष होगा। हिंदी और अंग्रेजी की विषय वस्तु का स्तर हायर सेकेंडरी स्कूल परीक्षा के समकक्ष होगा, ठीक है। इसी तरीके से पार्ट जो बी है, भाग पार्ट बी के विषय वस्तु का स्तर स्नातक स्तर के समकक्ष होगा, लेकिन जो इसका सिलेबस होगा वो इलेवन ट्वेल्थ के प्रचलित पाठ्यक्रम के विषय वस्तु पर आधारित होगा। इनका इनका जो कठिनाई स्तर होगा वो स्नातक स्तर तक लिंकेज रहेगा, है ना, लिंक रहेगा। और प्रश्न पत्र की अवधारणा, समस्या समाधान और पेडागॉजी की समझ पर आधारित होगा। तो इसका मतलब ये है कि आपको इलेवन ट्वेल्थ के मतलब इलेवन ट्वेल्थ से भी शॉर्ट नोट्स तैयार करने हैं और यूजी से भी आपको एडवांस में जो भी आपको लगे कि यार ये टॉपिक है और इलेवन ट्वेल्थ में और जो कि आपके सिलेबस में रहेगा वही यदि यूजी में है तो उसके शॉर्ट नोट्स तैयार कर ले एडवांस वाला, ठीक है ना। चलो अब हम पार्ट ए का देख लेते हैं सिलेबस, फिर उसके बाद हम पार्ट बी का देखें जिसमें फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे। तो पहले हम हिंदी की बात कर लेते हैं, सामान्य हिंदी, जिसमें विलोम शब्द, शब्दावली, व्याकरण, समानार्थ शब्द, वाक्यों का अनुवाद, रिक्त स्थानों की त्रुटि, है ना, रिक्त स्थान, त्रुटि का पता लगाना, परिच्छेद, वाक्यांश, मुहावरे, बहुवचन आदि। तो मतलब आपको ना पहले ओल्ड पेपर देख लेना, उसके अकॉर्डिंग तैयारी करना। इसमें ज़्यादा नहीं लगना है क्योंकि आ, होता ये है कि आप इसमें लग जाते हो फिर बाकी का भूल जाते हो कि आप एवरेज स्टूडेंट हो तो भी आपके अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, है ना। इसमें जनरल हिंदी में जैसे वर्ब हो गया, टेंस हो गया, वाइस हो गया, सब्जेक्ट वर्ब हो गया, एग्रीमेंट हो गया, आर्टिकल्स हो गया, कंप्रहेंशन कंप्रहेंशन हो गया, fill in the blanks, adverb, error correction, sentence rearrangement हो गया, unseen passage, vocabs and antonyms, synonyms grammar and idioms and phrases. ये भी आपको नॉर्मल किसी भी गाइड में मिल जाएगा, तो कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बुक्स का बता दूंगी पैटर्न कैसा रहेगा, पैटर्न तो बता ही दिया, one fifty question one fifty marks का रहेगा, ऐसा कुछ बता दिया है ना। सामान्य ज्ञान व समसामयिक घटनाक्रम, जिसमें करंट अफेयर और जनरल नॉलेज के बारे में रहेगा। समसामयिक राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व की घटनाएं, भारत का इतिहास व भारत की राष्ट्रीय आंदोलन। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन एक जो तो बहुत ही फेमस हो गए उनको देख लें, जैसे भारत छोड़ो आंदोलन हो गया, और भी बहुत सारे ऐसे हैं जैसे असहयोग आंदोलन हो गया, जलियांवाला हत्याकांड वाला हो गया, रॉलेट एक्ट हो गया, ये सब ज़्यादा पूछे जा सकते हैं। भारतीय संस भारतीय संसार का भूगोल, भारत का संसार का भौतिक और सामाजिक और आर्थिक भूगोल, भारतीय राजनीति व शासन तंत्र, संविधान, राजनीतिक तंत्र, पंचायती राज, सार्वजनिक मुद्दे, धा, धाराएं एवं अधिकार, जैसे जो शिक्षा का अधिकार है उनको देख लेना, है ना, जो मूल अधिकार हैं, उनको भी देख लेना। पर्यावरण, जैसे पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है और पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, जल दिवस, ये सब बहुत ही कॉमन क्वेश्चंस को ज़रूर आपको आना चाहिए। जैव विविधता डे कब मनाया जाता है, मौसम में बदलाव, सामान्य विज्ञान आधारित सामान्य मुद्दे, भारतीय संस्कृति, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय खेल कूद है ना, स्टेडियम वगैरह देख लेना। और जैसे एकलव्य पुरस्कार मिलता है है ना, द्रोणाचार्य पुरस्कार मिलता है, ये सब आपको आना चाहिए। मध्य प्रदेश का इतिहास ज़्यादा ज़्यादा नहीं पढ़ना, सामान्य ज्ञान मध्य प्रदेश का पढ़ना है, जैसे जनसंख्या पढ़ लो, उसके बाद कितने गांव हैं, कितने तहसील हैं, किसका कितना कितना घनत्व है, है ना, वन लाइनर जो होता है उसको पढ़ लेना पड़ेगा। मध्य प्रदेश का आर्थिक व सामाजिक विकास, वैसे भी कितने को कितने नंबर का है ये, एक मिनट में देख लेती हूँ, कितने नंबर का है, दस दस नंबर का है ना, दस क्वेश्चन दस नंबर के। तो यही है कि यदि आप थोड़ा बहुत पढ़ लोगे, जैसे पर्यावरण पढ़ लिया, थोड़ा विज्ञान पढ़ लिया, थोड़ा करंट अफेयर, हाँ करंट अफेयर थोड़ा सा मजबूत रखना, जैसे मार्क्स पा जाना, ज़्यादा इसमें टाइम मत लगाना। चलो ठीक है, अब हाँ एक बात और बता रही हूँ, जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो देख लें अपना ये, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट जो हैं एमपी के हिंदी मीडियम वाले हैं, इस वजह से आ, हिंदी को मतलब प्रमोट कर रही हूँ, अब क्या कर सकती हूँ, है ना। प्रमोट का मतलब ये है हिंदी में बता रही हूँ, तो आप लोग देख लो इंग्लिश में। चलो अब हम देख लेते हैं तार्किक एवं आंकिक योग्यता, रीजनिंग एंड न्यूमेरिकल एबिलिटीज। इसमें तार्किक योग्यता, सामान्य मानसिक और विश्लेषणात्मक योग्यता, शाब्दिक तर्कयुक्त रीजनिंग, संबंध व पदानुक्रम, एनालॉजी, दावा, कथन, कोडिंग एंड डिकोडिंग, स्थितजन्य तर्क एवं श्रृंखला, पैटर्न जिसमें शब्द और वर्ण शामिल होते हैं। ओल्ड पेपर देख लेना तो पैटर्न पता चल जाएगा, ज़्यादा इसमें ज़्यादा वो नहीं करना, बस कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर रखना है, जैसे ब्लड रिलेशन का कॉन्सेप्ट क्लियर कर रखो, है ना, और जैसे घड़ी और उसका वाटर इमेज एंड दर्पण इमेज जो मतलब मिरर इमेज, उसको थोड़ा सा वो रखो। और आंकिक योग्यता मतलब जिसमें न्यूमेरिकल एबिलिटीज रहेंगी, तीन और दो या तीन वेन आरेख आधारित प्रश्न रहेंगे, संख्या पैटर्न रहेगा, श्रृंखला अनुक्रम, संख्याओं संबंधी आधारभूत ज्ञान, संख्याएं उनके संबंध, परिमाण का क्रम आदि, अंकगणितीय अभिवृत्ति, आंकड़ों की व्याख्या, आलेख, ग्राफ, तालिका और आंकड़ों की पर्याप्तता आदि, विभिन्न संदर्भों में दिशा ज्ञान और विश्लेषण और व्याख्या, ये सब आपको देखना होगा। रीजनिंग एबिलिटी जर्नल है ना, ये इंग्लिश में है, ये इंग्लिश में है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें, मतलब इंग्लिश मतलब इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए जो रीजनिंग एबिलिटी के बारे में नहीं समझ पा रहे हैं, कुछ लोग हिंदी मीडियम वाले भी उनको नहीं समझ में आती है हिंदी इतनी लिस्ट, तो आप ये देख लो, जनरल मेंटल एनालिटिकल एबिलिटीज़ है ना, वर्बल, लॉजिकल रीजनिंग, रिलेशन है ना, ये सब आपको देखना होगा। जैसे अल्फ़ाबेट अरेंजमेंट जो होता है वो देख लेना, न्यूमेरिकल एबिलिटीज़ है ना, ये सब देख लो जो भी इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हैं। अब हम पेडागोजी की बात करेंगे, तो पेडागोजी में देखो, शॉर्ट नोट्स तैयार करना, इस बात का ध्यान रखना। पेडागॉजी संबंधी मुद्दे, पाठ्यचर्या जिसमें उसका अर्थ देखना है, सिद्धांत देखना है, पाठ्यचर्या संगठन के प्रकार देखना है, दृष्टिकोण देखना है, योजना में उसका अनुदेशन योजना देखा है, वार्षिक योजना, इकाई योजना और पाठ्य योजना। और प्रैक्टिस सेट लगाते रहो, है ना। ये सोच लोगे ना कि बस सिलेबस कंप्लीट कर लिया, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, अब हम तो एक भी प्रैक्टिस सेट नहीं लगाएंगे, हमारा सिलेक्शन पक्का, तो ऐसा नहीं होता है। अनुदेशन सामग्री व संसाधन, पाठ्य पुस्तकें, अभ्यास पुस्तकें, पूरक संबंधी है ना सामग्री, दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री, प्रयोगशाला, पुस्तकालय, क्लब, संग्रहालय, समुदाय, सूचना संप्रेषण तकनीकी, ये सब आपको देखना होगा। अब हम देख लेते हैं मूल्यांकन। मूल्यांकन उसका प्रकार, उपकरण क्या रहेगा, अच्छे टेस्ट की विशेषताएं, सतत एवं समग्र मूल्यांकन, शैक्षिक उपलब्धि परीक्षण का विश्लेषण व व्याख्या। समावेशित शिक्षा, विविधता को समझना, अवधारणा के प्रकार, विविधता के आयाम के रूप में दिव्यांगता, सामाजिक निर्माण के रूप में दिव्यांगता। शॉर्ट नोट्स तैयार करना, इस बात का ध्यान रखना। दिव्यांगता के वर्गीकरण व इसके शैक्षिक प्रभाव, संवेदी असक्षमता, श्रवण अक्षमता, बधिरांधता, संज्ञानात्मक दिव्यांगताएं, स्वालीनता, बौद्धिक दिव्यांगता, सीखने की विशेष दिव्यांगता, शारीरिक दिव्यांगता, प्रमस्तिष्क घात व चलन दिव्यांगता, सब आपको देखना होगा। अब हम सा नंबर की बात कर लेते हैं, दिव्यांग दिव्यांग बच्चों के संदर्भ में समावेशन का दर्शन, समावेशन की प्रक्रिया, दिव्यांग संबंधी मुद्दे, ये सब आपको देखना होगा। शॉर्ट नोट्स तैयार कर लेना। संवैधानिक प्रावधान, जैसे दिव्यांग बच्चों के लिए क्या क्या प्रावधान है, है ना, शिक्षा का अधिकार देख लेना, right to right to education देख लेना, आरटीई देख लेना, वही होता है ना राइट टू एजुकेशन, शिक्षा एवं तकनीकी, ये सब आपको देखना होगा। शॉर्ट नोट्स तैयार करना है, ठीक है, ज़्यादा कुछ वो नहीं करना, सिर्फ प्रैक्टिस सेट ज़्यादातर लगाना। संप्रेषण व चर्चा, संप्रेषण के सिद्धांत, संप्रेषण के प्रकार, संप्रेषण व भाषा, कक्षा में संप्रेषण, संप्रेषण में बाधाएं। फोर्थ फोर्थ है शैक्षिक मनोविज्ञान, बच्चों की सीखने की रणनीति, सीखने को प्रभावित करने वाले कारक, अवधान और रुचि, बच्चे कैसे सीखते हैं, इस बात पर आपको देखना होगा, इस बात को भी देखना होगा, ठीक है। ये इंग्लिश में है, पेडो पेडागॉजिकल कंसर्न, करिकुलम प्लानिंग, इसमें यूनिट प्लानिंग है, ईयर प्लानिंग है, लेसन प्लान है, इंस्ट्रक्शन प्लान है, ये सब आपको देखना होगा। इंस्ट्रक्शनल मटेरियल एंड रिसोर्सेज, ठीक है ना, evaluation types, tools, characteristic of good test, है ना, ये सब आपको शॉर्ट नोट्स तैयार करना और प्रैक्टिस सेट लगाते रहना। बार बार मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि लोग कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, लेकिन टाइम पे उनका क्वेश्चन पेपर नहीं हो पाता, फिर बाद में वो उनको पछतावा होता है, है ना। इंक्लूसिव एजुकेशन हो गया, ये इंक्लूसिव एजुकेशन आपको देखना होगा, है ना, disability as a social construct, सब आपको Communication and interaction and educational psychology, ये सब आपको एक आ, मतलब यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस पड़ी हैं, उनसे आप देख करके शॉर्ट नोट्स तैयार कर लेना। ये देखो उर्दू है ना, उर्दू सब्जेक्ट रहेगा आपका। ये जो मेन पेपर है हंड्रेड नंबर का, वो यहीं से क्वेश्चंस आएगा, ठीक है ना। अब उर्दू का क्या है, मुझे ज़्यादा मतलब एक बोलते हैं ना पढ़ने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी, तो आप लोग मैं देखते जाओ और मैं वो करती जाऊंगी, है ना। सवानेह निगारी, अल्ताफ़ हुसैन आली, शिबली नौ आमानी, खाखा निगारी, ठीक है। आप लोग देखते जाओ। ये देखो ये उर्दू सब्जेक्ट है आप, है ना, यही आपको मार्क्स दिलाएगा। देखो ये मार्क्स दिलाएगा, अच्छे मार्क्स आ गए, और आपका जो फर्स्ट पेपर है वो आपको एक बोलते हैं ना रैंक, यदि आपका अच्छा पार्ट है पार्ट ए तो आपको रैंक दिला सकता है। यदि आपका पार्ट ए अच्छा नहीं है तो ये वाला भी सब्जेक्ट आपको जो भी मेन सब्जेक्ट है उसको भी अच्छा करना होगा। हंड्रेड मार्क्स का रहेगा ये। धीरे करके मैं स्क्रॉल करती जा रही हूँ, है ना। जैसे अबुल कलाम आज़ाद, मिर्ज़ा गालिब, साफ़िया अख्तर, सब आपको ये पढ़ना होगा। रिपोर्ताज निगारी, ये सब इलेवन ट्वेल्थ के उस उससे ही लिया गया है। किससे? बुक से ही लिया गया है, जो भी एमपी में चलती हो, ठीक है ना। धीरे करके मैं स्क्रॉल करती जा रही हूँ, आप लोग देखते जाओ और समझते जाओ, क्योंकि ज़्यादा उर्दू समझ में मुझे आती नहीं है और मैं पढ़ूंगी और थोड़ा बहुत मिस्टेक भी हो जाएगा तो फिर आप लोग बोलेंगे अरे ये तो ऐसा पढ़ा रही हैं, बता रही हैं। तो यही है कि आप देखते जाओ। पद्य की विधाएं हैं ये, ठीक है। जैसे गज़ल हो गया, नज़में हो गया, कसीदा हो गया, मर्शिया हो गया, कताअत हो गया, है ना। ये सब आपको दे, दोहा हो गया, जैसे डॉक्टर शाहिद मीर की, है ना। व्याकरण में आ, कवा कवाइद कवाइद, है ना, ये सब आपको देखना होगा। धीरे करके स्क्रॉल करती जा रही हूँ, आप लोग देखते जाओ। हिंदू भा सॉरी उर्दू भाषा का महत्व एवं विकास, उर्दू जबान जबान का आगाज़, इर्तिका के मुख्य तालिफ, है ना, ये सब आप देख लेना। इतना है सिलेबस में, मतलब फोर टॉपिक हैं। एक बात का ध्यान रखें, उर्दू में आ, मतलब वैकेंसी भी बहुत कम आती है, बहुत कम मतलब बहुत कम। तो ठीक है, नो प्रॉब्लम, आप लोग सब कर लोगे, है ना। सेकंड ये, सेकंड टॉपिक ये, दूसरा तीसरा टॉपिक ये, और चौथा ये, और पांचवा ये, ठीक है। चलो ऑल the best सभी को।